हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित और आज की इस वीडियो में हम करने वाले इन दोनों का चार्जिंग स्पीड टेस्ट, क्योंकि इन दोनों डिवाइस के अंदर अभी लेटेस्ट अपडेट आया है। अब दोनों डिवाइस का नाम बता दूं, ये है भाई यहाँ पर Realme X7 Max, दूसरा डिवाइस जो है ये Poco F3 GT। और इन दोनों डिवाइस के अंदर अपडेट आया है। Realme X7 Max के अंदर Realme 3.0 का अपडेट आया है जो कि एंड्रॉइड 12 बेस्ड है। Poco F3 GT की हम बात कर रहे हैं तो ये एंड्रॉइड 11 पे ही बेस्ड है अभी, but Miui 12.5.7.0 का अपडेट आया है जो कि हमें कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। और दोनों ही डिवाइस का जो बैटरी अपडेट करने के बाद मैंने इनका जो बैटरी है वो बिल्कुल जीरो परसेंट कर दिया और मैंने इनका वीडियो डाल दिया अपडेट का, वीडियो के क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इधर कहीं आई बटन आ रहा होगा, उसमें मैं दे दूंगा दोनों डिवाइस का लिंक का अपडेट का, तो जाके देख लो क्या क्या फीचर्स मिले हैं और जाके आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी स्पीड टेस्ट हम करने वाले, स्पीड टेस्ट नहीं, charging speed test, speed test चाहिए तो वो बता देना। अभी तक मैंने इन दोनों का स्पीड टेस्ट नहीं किया, बट चार्जिंग स्पीड टेस्ट कर रहे हैं, देखते कौन सा डिवाइस यहाँ पर चार्ज होकर आता है जल्दी। बाकी ये भी हो जाएगा, दोनों का कंपेरिजन भी हो जाएगा, कौन सा डिवाइस फास्ट चार्ज होता है, और दूसरा ये भी हो जाएगा अपडेट होने के बाद कैसी परफॉर्मेंस मिलती है ये भी आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर हम Poco F3 GT की बात करें तो इसका जो चार्जर वो सिक्सटी सेवन what का यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जो कि सिक्सटी सेवन what he support करता है। लेकिन यहाँ पर जो Realme X7 Max है इसके चार्जर की हम बात कर ले तो 65 वोट का यहाँ पर देखने को मिल जाता है, बट जहां तक उम्मीद है इस फोन के अंदर 50 वोट की चार्जिंग को ये ही सपोर्ट करता है। तो अब यहाँ पर मैं चार्जर को लगा लेता हूँ। तो मैंने चार्जर्स को लगा लिया और साथ ही साथ ये हमारा टाइमर रहेगा, कितनी देर में कौन सा फोन कितना चार्ज हो रहा है वो हमें यहाँ पर बताने के लिए। तो यहाँ पर मैंने दोनों ही डिवाइस को एक एक करके यहाँ पर लगा देते और हम अपना टाइमर जो उसको भी स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर हमने Realme X7 Max को लगा दिया और ये हमारे यहाँ पर Poco F3 GT को भी हम लगा देते हैं। इसके अंदर भाई ये गेमिंग वाला देखने को मिलता है जो कि यार काफ़ी सही हमें देखने को मिलता है, तो इसको भी हम यहाँ पर लगा देते हैं। थोड़ा सा ये टाइट अंदर जाता है, इसको हम लगा देते हैं और यहाँ पर हम स्पीड टेस्ट जो यानी कि टाइमिंग जो है उसको स्टार्ट कर देते हैं। आप देख सकते हो ये दोनों डिवाइस जो यहाँ पर चार्जिंग होना स्टार्ट हो चुके हैं और यहाँ पर टाइमर हमने स्टार्ट कर दिया है। और यहाँ पर मैं बता देता हूँ realme का डिवाइस का मेरे को एक चीज़ समझ में नहीं आता है, ये फ़ोन बंद होकर चार्ज क्यों नहीं होता भाई, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, ये फ़ोन बंद होकर चार्ज नहीं होता। यहाँ पर Poco F3 GT देख सकते हो बंद होकर यहाँ पर चार्ज हो रहा है, तो इसको हम यहाँ पर अनलॉक कर देते हैं ताकि भाई आपको दिखाई देता रहे। बाकी इसमें जो वाईफाई वगैरह है हम इसको डिस्कनेक्ट कर देते हैं, फ्लाइट मोड पर लगा देते हैं, ठीक है, जिससे कि आपको भाई चार्जिंग वगैरह का पता चलता रहे। बाकी ये यहाँ पर Poco F3 GT है और यहाँ पर अभी देख सकते हो ये चार्जिंग अभी यहाँ पर ले रहा है, जैसे ही एक परसेंट होगा मैं इसको फोन को चालू कर दूंगा और मैं आपको पांच मिनट बाद मिलता हूँ। देखते हैं कौन सा डिवाइस कितना यहाँ पर चार्ज होकर आता है पांच मिनट बाद। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच मिनट हो चुके हैं और देख लेते हैं कौन सा डिवाइस कितना चार्ज हुआ है। Realme की हम बात कर ले तो Realme को हम चेक कर लेते हैं तो ये क्या यहाँ पर तीन परसेंट ये चार्ज हुआ है बस। यहाँ पर देख सकते हो Realme, हो सकता है कि इसमें भाई ऐसा है कि थोड़ा लेट ये चार्ज होता है, पाँच मिनट दस मिनट बाद ये सही चार्ज होना स्टार्ट होता है। बाकी अबाउट फोन में मैं चेक करा देता हूँ, देख सकते हो Realme UI three point zero का अपडेट है जो कि लेटेस्ट इसके अंदर चल रहा है, ठीक। तो अब यहाँ पर हम बात करते हैं Poco F3 GT के बारे में, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं Poco F3 GT का क्या हाल है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी हम बात करें तो ये ग्यारह परसेंट यहाँ पर चार्ज हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ग्यारह परसेंट है। इसको हम यहाँ पर अनलॉक करके और इसका भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि ये जो फ़ोन है किस वर्जन पे चल रहा है। देख सकते हो ये भाई यहाँ पर Poco F3 GT जो कि वर्जन है Miui 12.5.7.0 enhance का इसमें अपडेट आया हुआ है, तो ये कुछ देखने को मिल जाता है। बाकी अब यहाँ पर हम बात करेंगे सीधे यहाँ पर पंद्रह मिनट के बाद, देखते हैं कौन सा डिवाइस यहाँ पर कितना चार्ज होके आता है। बट अभी जो Poco F3 GT वो थोड़ा सा फास्ट यहाँ पर चार्ज हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके, अब आपको क्या लगता है कौन सा डिवाइस यहाँ पर फास्ट चार्ज हो रहा होगा? तो सबसे पहले Realme X7 को देख लेते हैं, x7 Max। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं 44%, भाई 15 मिनट में 44%। अब आप सोच रहे हो भाई ये कैसे हो सकता है, अभी 5 मिनट में तो ये 3% था, 44% ये कैसे हो गया? तो मैंने आपको बोल ही दिया था भाई स्टार्टिंग में कि भाई ये थोड़ा लेट होता है चार्ज, पाँच मिनट दस मिनट बाद ये अपना परफॉर्मेंस दिखाना स्टार्ट करता है। 44% यहाँ पर Realme X7 Max है और यहाँ पर हम इसकी बात कर ले Poco F3 GT की, तो ये कितना होके आता है, यहाँ पर ट्राई लिखा आ रहा है ये 45। तो देख सकते हैं दोनों ही डिवाइस सेम सेम है, क्योंकि भाई एक में 67 है और एक में भाई 40 आपको 50 क्या कहते हैं 50 का वोट का चार्जर देखने को मिलता है, एक में 67 वोट का चार्जर देखने को मिलता है, इस वजह से। बाकी अब हम सीधे आधे घंटे बाद मिलते हैं, देखते हैं भाई कौन सा फोन कितना यहाँ पर चार्ज होके आता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो 30 मिनट यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं और अब देख लेते हैं हमारा डिवाइस कितना यहाँ पर चार्ज होके आता है। Realme X7 Max की हम बात कर ले सबसे पहले तो ये 75% हो चुका है यार, जो कि काफ़ी सही हमें देखने को मिल जाता है भाई। 30 मिनट में 75% जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। वहीं पर Poco F3 GT की हम बात कर ले तो ये देख लेते हैं कितना यहाँ पर चार्ज होके आता है। ये भाई यहाँ पर इसका ये ट्राई अगेन, उसके बाद ये यहाँ पर शो करता है 82% भाई 30 मिनट में 82% ये फ़ोन चार्ज हो रहा है। तो आप समझ सकते हो कि भाई कितनी फास्ट ये चार्ज हो रहा है। तो अभी Poco F3 GT काफ़ी ज़्यादा फास्ट चल रहा है इसके मुकाबले Realme X7 Max से। तो बाकी ये अपडेट का वीडियो है, बाकी कंपैरिजन भी आप देख सकते हो। यहाँ पर Poco F3 GT ज़्यादा फास्ट कर रहा है और इसके अंदर बैटरी भी थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी सही है। तो थोड़ा हम देखते हैं भाई अब पैंतालीस मिनट में देखते हैं कि कौन सा डिवाइस यहाँ पर कितनी देर में यहाँ पर चार्ज होके आता है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो फोर्टी फोर मिनट पे मैंने यहाँ पर टाइम जो वो स्टॉप कर दिया था, क्योंकि Poco F3 G2 जो है यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारे यहाँ पर चार्ज हो चुका हंड्रेड परसेंट। देख सकते हो Poco F3 GT जो हमारा सबसे पहले चार्ज हो जाता है फोर्टी फोर मिनट में ही चार्ज हो गया था और ये फोर्टी टू मिनट में नाइन्टी नाइन परसेंट हो गया था, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो Poco F3 GT जो है काफ़ी ज़्यादा फास्ट लगा मेरे को। उसके बाद यहाँ पर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर realme की, तो realme आप देख सकते हो नब्बे परसेंट यहाँ पर चार्ज हुआ है। वैसे भी इस डिवाइस को यहाँ पर फोर्टी फिफ्टी टू मिनट या फिर फिफ्टी फाइव मिनट लग जाते हैं। तो अभी देख लेते हैं कितना और टाइम लगता है इसको चार्ज होने में। But Poco F3 GT को भी पचास मिनट लगते थे इससे पहले जब ये अपडेट नहीं आया था, बट अभी जो ये थोड़ा फास्ट चार्ज हुआ जो कि मेरे को देखने में काफ़ी अच्छा लगा। तो हम थोड़ा और वेट कर लेते, देखते हुए Realme X7 Max जो कितनी देर में यहाँ पर फुल चार्ज होके आता है।
तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो पचपन मिनट हो गए, यहाँ पर 56 मिनट आप भी आप बोल सकते हो। यहाँ पर 100% चार्ज हो चुका है Realme X7 Max भी। तो ये है यहाँ पर कुछ इन दोनों डिवाइस का speed test, charging speed test आप बोल सकते हो। Poco F3 GT जो अपडेट के बाद काफ़ी फास्ट चार्ज हो रहा है और इसका मैं कहूँ तो थोड़ा लेट मेरे को ऐसा लगा, एक दो मिनट लेट है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट अपडेट के बाद थोड़ा फास्ट होना चाहिए था बट नहीं हुआ, जो कि थोड़ी बहुत दिक्कत वाली बात है। बट यहाँ पर आप देख सकते हो Poco F3 GT के अंदर बैटरी ज़्यादा है और चार्जिंग जो चार्जर है वो भी ज़्यादा है, बट वहीं पर आप देखो भाई इसके अंदर जो बैटरी कम है बट फिर भी चार्जर ज़्यादा है, फिर भी भाई थोड़ा सा स्लो है, पता नहीं क्यों। पिछली बार मैंने टेस्ट किया था तो ज़्यादा नहीं, बस एक मिनट का फ़र्क था दोनों डिवाइस में। मैंने एक वीडियो डाल रखी है जिसमें मैंने चार डिवाइस को एक साथ चार्ज किया था, आप वो वीडियो देख सकते हो। उसके अंदर भाई दोनों डिवाइस एकदम सेम टू सेम चार्ज हुए थे, एक दो मिनट का फ़र्क था, लेकिन अब यहाँ पर दस मिनट का फ़र्क हमें देखने को मिल जाता है। बाकी मेरे को Realme X7 Max जो है भाई अपडेट आने के बाद बिल्कुल सेम लगा, but Poco F3 GT के अंदर अपडेट आया है तो उसके बाद जो चार्जिंग स्पीड है भाई वो थोड़ी सी इंक्रीज की गई है, जो कि मेरे को काफ़ी सही लगा। बाकी ये छोटा सा वीडियो था, आप देख लो यहाँ पर भाई पूरा पचपन मिनट और 45 मिनट लग जाता है इन दोनों डिवाइस को चार्ज होने में, 45 इसका, पचपन इसका, जो कि कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। बाकी ये तरह आज की इस वीडियो में, अगर इन दोनों डिवाइस का कुछ और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।